हेलो दोस्तों दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों अगर आपने हमारे दुर्गों का पिछला वीडियो जिसमें दोस्तों हमने चित्तौड़गढ़ दुर्ग और kumbhalgarh दुर्ग के बारे में अच्छी तरह से समझाया है, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो दोस्तों आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर फोर्ट के दुर्ग के वीडियोस के अंदर उनको देख सकते हैं। आज हम दोस्तों बात करने वाले हैं ranthambhore दुर्ग के बारे में। दोस्तों ranthambhore दुर्ग को दुर्गाधिराज एवं चित्तौड़गढ़ का जो किला है उसके छोटे भाई के नाम से जाना जाता है। दोस्तों यह एक वन दुर्ग है क्योंकि इसके चारों ओर वन है, इसलिए इसे वन दुर्ग के नाम से जाना जाता है। साथ में दोस्तों इसे गिरी दुर्ग अर्थात ये पहाड़ी के ऊपर बना है, इस कारण इसे गिरी दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। तो ये दोस्तों वन दुर्ग और गिरी दुर्ग का एक अच्छा उदाहरण है। यह दुर्ग दोस्तों हमीर जो जो राजा हमीर है उसकी आन बान और शान का प्रतीक माना जाता है। इसका निर्माण दोस्तों सपादलक्ष के चौहान शासक रणथंभव देव ने करवाया। दोस्तों इस एक इसके बनाने के प्रति एक अन्य भी विचारधारा है कि इसका निर्माण रंतिदेव ने आठवीं शताब्दी के दौरान करवाया। तो ये दोस्तों अलग अलग धारणाएं हैं। अब देखिए दोस्तों आगे, राजस्थान के इतिहासकार पंडित गौरीशंकर हीराचंद ओझा, उन्होंने उनके अनुसार ranthambhore दुर्ग एक अंडाकार आकृति वाली एक ऊंचे पहाड़ के ऊपर बना हुआ है, इस कारण दोस्तों ये दुर्ग भी अंडाकार माना जाता है। दोस्तों इस किले के चारों ओर इस किले के चारों ओर की पहाड़ियों को किले के रक्षार्थ किले की दीवारें कहा जाता है। दोस्तों ये दुर्ग एक गिरिदुर्ग है और इसके चारों ओर पहाड़ियां ही पहाड़ियां हैं और उन पहाड़ियों को दीवारें माना जाता है, इसकी मजबूत दीवारें माना जाता है। और इसी कारण दोस्तों अबुल फजल कहते हैं कि अन्य सभी दुर्ग तो नग्न है, लेकिन यह दुर्ग है जो बख्तर बंद है। यह इतना मजबूत है कि इसकी दीवारें पहाड़ियों की बनी हुई है। दोस्तों इस दुर्ग के अंदर बत्तीस खंभों की एक छतरी बनी हुई है जिसे न्याय की छतरी के नाम से जाना जाता है। तो ये दोस्तों एग्जाम में पूछा जा सकता है कि न्याय की छतरी कहाँ बनी हुई है, कौन से दुर्ग के अंदर है। दोस्तों इस छतरी का निर्माण हमीरदेव ने अपने पिता जो जैत सिंह थे उनकी याद में करवाया था। इसी दुर्ग में दोस्तों विश्व प्रसिद्ध शाखा जो 11 जुलाई सन 1301 ईस्वी में हुआ था। इस शाखे का मुख्य कारण दोस्तों जो हमीर है और अलाउद्दीन खिलजी जो दिल्ली के शासक थे खिलजी वंश के, तो उनके बीच में युद्ध होना बताया जाता है। और इस युद्ध में दोस्तों जो अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति मीर मोहम्मद शाह और उसकी मराठा जो बेगम थी उन चिमना, जिसका नाम था चिमना, उसको शरण देना रहा।
दोस्तों जो अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति थे जिनका नाम था मीर मोहम्मद शाह और उन, उनकी पत्नी थी मराठा बेगम चिमना, उनको शरण दी थी राजा हमीर ने। और इसी कारण अलाउद्दीन खिलजी और हमीर के बीच में युद्ध हुआ और इस युद्ध में अलाउद्दीन खिलजी और हमीर के युद्ध में हमीर देव की हार हुई। दोस्तों इस हार का मुख्य कारण माना जाता है हमीर के जो सेनापति थे रतिपाल और रणमल, इनके द्वारा राजा हमीर को धोखा दिया जाना। और दोस्तों इस युद्ध के जो सजीव चित्रण जो किया है वह थे दोस्तों अमीर खुसरो, जो दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी के एक दरबारी कवि थे। दोस्तों हमीर को शरणागत वत्सल के रूप में भी जाना जाता है, शरणागत वत्सल और हटी के रूप में जाना जाता है। इसीलिए दोस्तों एक दोहा उन पर लिखा गया है कि सिंह सुवन सत्पुरुष वचन कदली फले अखबार, तीरिया तेल हमीर हट चढ़ेण दूसरी बार। दोस्तों हमीर ऐसे शासक थे कि इनके जो भी शरण में आया उनकी रक्षार्थ इन्होंने अपने प्राण त्यागे थे और इसी कारण दोस्तों ये युद्ध हुआ था। इस दुर्ग में बना एक दोस्तों सुपारी महल है जो भावनात्मक एकता का उदाहरण माना जाता है, क्योंकि दोस्तों इस मंदिर जो सुपारी महल है इसके अंदर गणेश मंदिर है, साथ में दोस्तों यहाँ पर मस्जिद भी है और एक गिरजाघर बना हुआ है जो हिंदू मुस्लिम और जैन जैन संस्कृति का प्रतीक माना जाता है। दोस्तों इसमें बने गणेश मंदिर के पीछे एक अज्ञात जल स्रोत है जिसे गुप्त गंगा कहा जाता है। इसमें बना जोरा बोरा महल जो अनाज रखने का दोस्तों गोदाम है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक भी कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।